नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका हमारे इस चैनल ddtechnews में। दोस्तों, आपने देखा था कि जब तक हमारा फ़ोन एंड्रॉयड 10 था, ये आपको मैं इस फ़ोन की स्पेसिफिकेशन बता देता हूँ। ये फ़ोन एंड्रॉयड 10 है। जब तक हमारा फ़ोन एंड्रॉयड 10 था तब तक हम जो डाटा के अंदर, एंड्रॉयड के अंदर data folder था उसे पूरा असेस कर सकते थे। ये देखिए, ये एंड्रॉयड का 10 वर्जन है और इसका मैं आपको फाइल मैनेजर में एंड्रॉयड के अंदर डाटा वाला फोल्डर ओपन करके बताता हूँ। ये फाइल मैनेजर मैं ओपन कर लेता हूँ। ये एंड्रॉयड है, इसे ओपन करता हूँ तो इसके अंदर ये जो डाटा का फोल्डर है ये आप देखिए, हम सारी Files को असेस कर सकते थे, उन्हें कॉपी कर सकते थे, उन्हें मूव कर सकते थे, उन्हें डिलीट कर सकते थे, कुछ भी कर सकते थे। लेकिन जैसे ही हमारा ये फ़ोन android 11 में अपग्रेड हुआ, अभी मैं आपको अपना दूसरा फ़ोन दिखाता हूँ जो android 11 में अपग्रेड हो गया है। ये आप देख सकते हो, ये मेरा दूसरा फ़ोन है। इसका मैं आपको स्पेसिफिकेशंस दिखा देता हूँ अबाउट में जाके। ये आप देख सकते हो कि ये android 11 है, आप देख लीजिए। ये देखिए, ये android 11 का लोगो है। ये हमारा फ़ोन android 11 में अपग्रेड हो गया है। और android 11 में अपग्रेड होने के बाद मैं आप लोगों को दिखा देता हूँ, और आपने भी देखा होगा कि जैसे ही आप अपने फाइल मैनेजर में जाओगे और एंड्रॉयड के अंदर जो हमारा डाटा वाला फोल्डर है उसे हम ओपन करेंगे तो ये हमें उस फोल्डर को एक्सेस नहीं करने दे रहा। ये देखिए, हम मैं फाइल मैनेजर में चला गया हूँ और ये मैं एंड्रॉयड को ओपन करता हूँ, डाटा को ओपन करता हूँ, इसके अंदर कुछ भी नहीं है, ये हमें कुछ नहीं दिखा रहा, सब कुछ हिडन हो गया है। तो इसे हम कैसे देखेंगे? इस आपकी दिक्कत को दूर करने के लिए ये Files ऐप है, इसका लिंक मैं आपको नीचे डिस्क्रिप्शन में दे दूँगा। इससे आप जो है जब डाटा के अंदर ये खोलेंगे तो ये देखिए, आप सारी Files को देख सकते हो। जी हाँ, इस ऐप से आप सारी Files को देख सकते हो और जो आपकी डाटा के अंदर ये Files पड़ी हुई हैं उसे कॉपी करके बाहर गैलरी में पेस्ट कर सकते हो। लेकिन अगर आपने गैलरी में से कुछ इसके अंदर पेस्ट करना है तो वो नहीं होगा। उसके लिए मैंने जुगाड़ लगा के एक ऐप निकाली है, ये एक्सप्लोरर एक करके ऐप है। इसका भी मैं जो ये डेमो वाली ऐप है, लेकिन इसका लिंक मैं आपको डिस्क्रिप्शन में दे दूँगा। ये जो ऐप है ये आपके फ़ोन के अंदर जो है वो सब कुछ Files को कॉपी करना आपको अलो कर देगी। डाटा वाले फोल्डर के अंदर android 11 में ये आपको अलो कर देगी। लेकिन एक बात का ध्यान रखना कि ये ऐप जो है ये सभी फ़ोन्स में वर्क नहीं कर रही है। मेरे पास 4 फ़ोन्स पड़े हुए हैं जिनमें मैंने चेक किया, उसमें से ये 2 में वर्क कर रही है, 2 में नहीं वर्क कर रही है। आप ट्राई करके देख लो, हो सकता है आपके फ़ोन में वर्क करे, नहीं तो मैं जुगाड़ लगा के कोई और ऐप आपके लिए निकाल दूँगा। तो मिलते हैं किसी और वीडियो में, तब तक के लिए नमस्कार।